हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे SL versus AFG Dream11 prediction, यानी कि श्रीलंका और अफगानिस्तान के सेकंड वनडे मैच की। पहले मैच में भाई एक तरफ निसंका ने किया 200, दूसरी तरफ अफगानिस्तान से ओमरजाई और नबी का बल्ला बोला 100 100 रन। क्या ये विकेट फिर से वैसे रहने वाली है, क्योंकि मैच तो वही है, या यूज होने के बाद स्पिनर्स जिनको लास्ट मैच में केवल एक विकेट मिला इस मैच में बन जाएंगे बेहद इंपॉर्टेंट। भाई मैच होने वाला है थोड़ा रिस्की और थोड़ा सा टैक्टफुल रहना पड़ेगा, तो ध्यान रखना, कोशिश करेंगे बेस्ट से बेस्ट करने की। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले वो काम करना है तो टेलीग्राम पे आना है, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। आखिरी मिनट तक आपको अपडेट देता रहता हूँ जिससे आप बेस्ट से बेस्ट कर पाए। इवन ऑडियोज भेजता हूँ, वॉइस मैसेजेस, ताकि आप मेरी बात आसानी से समझ पाएँ और बेहतर से बेहतर दोस्तों कर पाएँ। यूट्यूब पे अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया, आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि मेरी रेगुलर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले और आप यहां पे बेस्ट से बेस्ट कर सकें। अब दोस्तों मैं आगे बढ़ना चाहूंगा, पल्लेकल इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम के बारे में आपको बताना चाहूंगा। पिछले कुछ मैचेस में ये बहुत ही बढ़िया तगड़ा स्कोरिंग ग्राउंड रहा है। एशिया कप में भी देख लो, इवन आप यहाँ पे लास्ट मैच देख लो, और विकेट ऐसी है कि भाई रन्स बहुत अच्छे हो रहे हैं। जनरली स्पिनर्स यहाँ डी कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे लास्ट मैच पे स्पिनर को एक ही विकेट मिला, हसरंगा तीक्षणा को विकेट नहीं। शायद हमने वीडियो में ऐसा कुछ डिस्कस किया था कि एक दो प्लेयर हैं जो अफगानिस्तान के हसरंगा को भाई विकेट देते भी नहीं है, आउट भी नहीं हुआ मैचअप में। और आपने देखा भाई, क्योंकि वो राशिद जैसे प्लेयर्स को खेलते हैं, जो कि उनके अब देखोगे ना, नूर अहमद, राशिद, केज अहमद, अच्छे खासे स्पिनर, जहीर खान, वकार सलाम खेल, इनको ये डोमेस्टिक लीग्स में खेलते हैं जो इंटरनेशनल लीग्स में टॉप बॉलर हैं। इसीलिए अफगानिस्तान स्पिन को बढ़िया खेलती है। यही जो तीक्षणा हसरंगा है जो सेना कंट्रीज को South Africa, England, New Zealand, Australia तंग करते हैं, यहां पर वो काम आपको नहीं करते दिख पा रहे। आप ओवरऑल नंबर्स तो जरूर देखो, ये पिछले चार मैचेस हैं, लेकिन इस सीरीज का जो मैच है भाई दोनों टीम्स ने 300 प्लस किए, 9 में से 8 विकेट फास्ट, एक स्पिन, श्रीलंका आराम से मैच जीता। टोटल देखोगे 66 में से 37 फास्ट, 24 स्पिन, 5 रन आउट। स्पिन भी आया है गेम में, क्योंकि एशिया कप के कुछ मैचेस जो आपको देखने को मिल रहे हैं लास्ट ईयर ही जो हुए हैं 2023 अगस्त सितंबर में, उसमें आपको दोस्तों विकेटें देखने को मिली थी। आप रीड कर सकते हो, समरी यही है जो मैंने आपको अभी तक समझाई है। मेरे हिसाब से अगर यूज्ड सरफेस है, करते हैं यूज ये, जिस पिच पे पिछला मैच हुआ तो फिर से रन्स बनेंगे, लेकिन थोड़ा सा आप कह सकते हो बॉलर और गेम में आ जाएंगे, क्योंकि अब भाई 100 ओवर खेले जा चुके हैं, दोनों टीम्स ने 50-50 ओवर बल्लेबाजी कर ली। बट अगर फ्रेश ट्रैक हुआ, जो मैं आपको बताऊंगा, फ्रेश हुआ तो भाई फिर वही 300 से ऊपर रन की उम्मीद कर सकते हो। बाकी दोनों टीम्स ऐसी हैं कि भाई स्पिन बढ़िया खेलती हैं और स्पिनर्स एक्चुअली अच्छे रखे भी हुए हैं उन्होंने, नूर अहमद, हसरंगा, बट बल्ले से भी इनके जो प्लेयर्स हैं वो इनको डोमेस्टिकली बहुत बढ़िया बढ़िया स्पिनर्स को खेले हैं। अब निसंका को देखते हैं, 10 मैच में 563 का इनका हो गया है हेड टू हेड।
माफ करना, ये वेन्यू स्टैट है, हेड टू हेड नहीं है, वेन्यू स्टैट। और भाई सत्तर का एवरेज है इस ग्राउंड पे। अब ये एक जो सेंचुरी है वो सीधा दो सौ है इनका भाई, और चार हाफ सेंचुरी है। कुशाल मेंडिस का यहाँ पे सत्ताईस का ही एवरेज है, लेकिन इनकी थ्री हाफ सेंचुरीज है। इस वेन्यू पे असलंका की बल्लेबाजी आई ही कितनी है आपके सामने, लास्ट मैच में कुछ खास बल्लेबाजी नहीं आई, और जब आती तो बड़ा स्कोर करते ना, बट यहाँ पे भाई इनका साठ का एवरेज है। सो अगर श्रीलंका बैट फर्स्ट करे तो आप इनको ग्रैंड लीग में फोकस कर लेना, क्योंकि लोग नहीं करेंगे। इब्राहिम जदरान चार मैच में दो सौ बयासी, यहाँ दो शतक है, पिछले मैच में यहाँ पे ही फेल हुए थे। मोहम्मद नबी चार मैच वन नाइनटी वन, एक शतक आ गया यहाँ पे। उमर जाय वन मैच खेले हैं, वन फोर्टी नाइन not out मारे थे, शतक था, इंपॉर्टेंट प्लेयर बन गए हैं। रहमत शाह की यहाँ दो हाफ सेंचुरी है, सदीरा समर विक्रमा की एक हाफ सेंचुरी है, पिछले मैच में भी अच्छा नॉक था। गुरबाज की यहाँ दो हाफ सेंचुरी है चार मैच में, हसरंगा की भी तीस की एवरेज है, अविष्का की भी फिफ्टी एट की एवरेज है, करुणा रत्ने की भी तेईस की। भाई जो खेल रहा है रन लगा रहा है। बॉलिंग में इस ग्राउंड पे कौन चमका है? अकीला धनंजया। अगर इस मैच में खेलते हैं, छह मैच में तेरह विकेट है दिस वेरी ग्राउंड पे। करुणा रत्ने की पांच मैच में आठ है, चमीरा की आठ मैच आठ, तीक्षणा दस मैच आठ, चार मैच पांच वेला लागे, प्रमोद मधुशान पिछले मैच में चार विकेट, फजल हक चार मैच चार, गुलबदीन चार मैच तीन, मोहम्मद नबी चार मैच तीन, फरीद मलिक एक मैच में दो। लेफ्ट आर्मर है, पिछले मैच में ही इनकी दो विकेट आई थी। तो ये ओवरऑल आप नंबर देख सकते हो दिस वेरी सिमिलर ग्राउंड के कैसी परफॉर्मेंसेस रही हैं। अगर मैं बात करूं हेड टू हेड की, अब तेरह मैच में श्रीलंका आठ जीती है, चार अफगानिस्तान, एक नो रिजल्ट। इससे पिछले मैच से पहले श्रीलंका सेवन थी, अफगानिस्तान फोर, अब श्रीलंका एट हो गई है। और भाई वो पिछला मैच देख लो यार, स्कोरिंग जबरदस्त हुई, विकटें कम गई थी, विकटें एक्चुअली गई टोटल मैच में सिर्फ नौ, लेकिन रन 600-700 से भी ऊपर बन गए। ओवरऑल 700 से प्लस रन थे, बट विकेट केवल और केवल नाइन। तो भाई बैटर्स ने डोमिनेट किया। Nissanka 210 not out, Avishka 88, Sadeera Samarawickrama 45, Pramod Madushan चार विकेट, दुष्यंत चमीरा दो विकेट जो शायद इस मैच में इंजर्ड है, ना खेलते दिखे आपको। Omarzai 149 not out plus zero wicket, क्योंकि बॉलिंग करी थी बट विकेट नहीं मिला। नबी 136 और एक विकेट, फरीद अहमद मलिक दो विकेट। अब यहीं पे हम आ जाते हैं श्रीलंका अफगानिस्तान के पिछले मैच में, उसमें भी उमर जाय के 73 नॉट आउट और एक विकेट था। Rahmat Shah 62, Shahidi 58 not out, Zadran 39, Fazalhaq Farooqi चार विकेट। वर्ल्ड कप का मैच था ये जिसमें अफगानिस्तान ने उलटफेर किया था श्रीलंका पे। बल्ले से यहाँ पे भी निसंका ही 46 मारे थे, सदीरा 36, मधुशंका दो विकेट, कुसाल मेंडिस 39। तो कॉमन प्लेयर देखोगे तो भाई ओमर जाय कॉमन आए, पथुम निसंका कॉमन आए, सदीरा समर विक्रमा कॉमन आए। मधुशंका अच्छे बॉलर है लेकिन फॉर्म इनका खराब चल रहा है। ये यूएई लीग लीग में खेल रहे थे, लगातार रन खाए, विकेट नहीं ले रहे थे। यहाँ पे भी आके पिछले मैच में बहुत देर बाद, क्योंकि वर्ल्ड कप में तो जबरदस्त खेले थे, यहाँ पे इनको हेल्प नहीं हुई। अब यहाँ आप देख रहे हो हेड टू हेड स्टैट, भाई सीधा सीधा जंप लगा दिया निसंका ने। निसंका कहीं यहाँ पे बैठे थे पहले, अब 200 के बाद सीधा टॉप पे आ गए। एवरेज भी अच्छा है, शतक भी आ गया, दो अर्धशतक भी। इब्राहिम जदरान अफगानिस्तान से बहुत बढ़िया कर रहे हैं, रहमत शाह बढ़िया कर रहे हैं, नबी का नाम सीधा टॉप पे आ गया भाई। यहाँ से नबी ने जंप लगा दी, 390 रन हो गए उनके टोटल। मेंडिस के 11 मैच में 319 है, 35 का एवरेज है। भाई सबके हेड टू हेड स्कोरिंग अच्छी है, स्पेशली आप अगर यहाँ से ऊपर देखोगे सबके अच्छे स्कोरिंग है। हाँ अगर आप नीचे भी देखो तो आपको एक दो प्लेयर की एवरेज अच्छी दिख रही है, जैसे अविष्का पहली बार ही खेले थे, 88 मारे थे, और दुनीत वेलालागे दो मैच चौंसठ है, आउट हुए नहीं है इस टीम के आगे। यहाँ अगर आप बॉलिंग में देख लो, मोहम्मद नबी तेरह मैच बारह विकेट, गुलबदीन आठ में दस, अफगानिस्तानी ऑलराउंडर्स नबी और नायब ऊपर हैं, फजल हक नौ में दस, चमीरा पाँच में नौ, नंबर्स इनके भी अच्छे हैं क्योंकि इनके भाई पाँच में नौ है, बट ये थोड़े से इंजरी कंसर्न से जूझ रहे हैं। तीक्षणा आठ में छः, वैसे मैंने बताया था आपको स्पिन को खेल लेती है अफगानिस्तान। फरीद मलिक के अच्छे नंबर है, चार में छः विकेट है। प्रमोद मधुशान पिछली बार पहला मैच खेले चार विकेट, अकीला के दो विकेट है, वेन्यू पे भी अकीला धनंजय के छह मैच में तेरह है बताया था, और ये खेल सकते हैं आज का मैच। मधुशंका दो में दो, वेलेलागे दो में दो, उमरजाई चार में दो, नूर अहमद चार में दो, यानी नूर को भी संभाल के खेल लिया है भाई श्रीलंका की टीम ने। यहाँ आप सबकी फॉर्म देख सकते हो, पिछले मैच में मैंने डिस्कस किया था, मैं एक दो प्लेयर पे फॉर्म डिस्कस करूंगा। अकीला धनंजय zero two three one two double zero, ठीक है, यानी ये वाले दो मैचेस में भी विकेट नहीं था। मिडल में बॉलिंग डिसेंट करी है, वेन्यू अच्छा है। मैं क्यों बता रहा हूँ, चमीरा की इंजरी की वजह से या वेलेलागे या धनंजय आ सकते हैं। ऑप्शन में भाई इनके पास करुणा रत्ने भी है अगर टीम चाहे, बट मुझे लग नहीं रहा वो जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि भाई चमीरा की इंजरी कंसर्न है, तो यहाँ मैं कह सकता हूँ चेंज हो सकता है। बाकी श्रीलंका कोई चेंज नहीं करेगी, वैसी ही टीम रखेगी। टीम के बेस्ट बॉलर है वनिदु हसरंगा, जिनको पिछली बार मिला अंडा क्योंकि कोई विकेट नहीं मिला, ऐसा ज्यादातर हसरंगा के साथ नहीं होता है, ठीक है। अब यही लाइनअप मैंने यहां भी लिखी है। स्कोरिंग हम डिस्कस करते हैं भाई। स्कोरिंग में पथुम निसंका के ही स्कोर है, और है किसका, दो सौ दस नबाद भाई अकेले खेल रहे थे, ऐसा लग रहा था पथुम निसंका कह रहे हैं मैं किसी को स्ट्राइक नहीं दूंगा, मैं अकेले रन मारूंगा। और भाई ये मजाक की बात है, अच्छा खेल रहे थे, स्ट्राइक दे रहे थे दूसरों को, ऐसी बात नहीं दे रहे थे, बट खेल ही इतना बढ़िया रहे थे भाई, चौके छक्के आ रहे थे, डबल्स आ रहे थे, रोटेट भी कर रहे थे स्ट्राइक, तो भाई सामने वाला इन्हीं को कह रहा था तुम ही मारो भाई, क्योंकि भाई खेल ही इतना बढ़िया रहे थे। अविष्का अठासी, सोलह मेंडिस, पैंतालीस सदीरा समरविक्रमा, बहुत अच्छी सपोर्टिव इनिंग थी, और चरित असलंका सेवन नॉट आउट. भाई इनकी फ्लॉलेस नॉक थी, फ्लॉलेस, बहुत बढ़िया खेले थे। मन तो कर रहा है आज फिर कैप्टन कर दूं, लेकिन कहानी ऐसी है भाई, अब वो दो सौ दस से इनिंग शुरू नहीं होगी, वो आज जीरो से शुरू होगी। और बहुत बार ये देखा गया है जो कामयाब होके आता है प्लेयर, लोग उसको सीवीसी करके आ जाते हैं, बट शायद उतना चले ना चले, कोई गारंटी नहीं है, जीरो से ही इनिंग स्टार्ट होनी है। हालांकि हीरो की तरह ये खेले थे, इसमें कोई शक की बात नहीं है। हसरंगा, लियानगे अच्छे खासे ऑलराउंडर टीम में मौजूद है, स्पिनर तीक्षणा, पेसर्स की बैटरी है इनके पास, मधुशंका, मधुशान और चमीरा। मधुशान इंजर्ड हो गए थे, आपको याद होगा एशिया कप से पहले, और आज मुझे लगता है चमीरा का थोड़ा डाउट है। सेवन पॉइंट फाइव थ्री ओवर किए थे, फिर भाई इनको बॉल मतलब डालने में मुश्किल आई थी, असलंका ने आके ओवर कंप्लीट किया था और लियानगे ने सपोर्ट किया था बाकी ओवर्स में। कुल मिला के मुझे लगता है प्रमोद मधुशान ने बेस्ट बॉलिंग करी थी, इनसे फिर से दस ओवर की उम्मीद है, हसरंगा से दस ओवर की उम्मीद है, मधुशंका से दस ओवर की उम्मीद है, तीक्षणा से मुझे दस ओवर की उम्मीद है। और यहाँ पे भाई देखना होगा फिफ्थ बॉलर कौन आता है चमीरा की जगह, अदरवाइज लियानगे आपको चार से पाँच ओवर का सपोर्ट दे सकते हैं, और टीम चाहे तो चमीका को लेके आ सकती है, वो भी आपको चार से पाँच ओवर का सपोर्ट दे देंगे। असलंका का स्पिन ऑप्शन है, लेकिन भाई वो जरूरत पड़नी चाहिए नहीं है, वैसे अच्छे ऑफ स्पिनर हैं बट वो जरूरत पड़ेगी नहीं मेरे हिसाब से। ओवरऑल आप नंबर सबके देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। करुणारत्ने पे फोकस कर लो, छब्बीस मैच चौबीस विकेट है, बल्ले से भी पच्चीस का एवरेज है, एक हाफ सेंचुरी है, टोटल फोर फिफ्टी रन है।
बॉलिंग में देखना है तो भाई एक बार अकीला धनंजय 39 मैच 56 विकेटें, नंबर्स अच्छे हैं क्योंकि थोड़ा खेले भी वीकर टीम्स के आगे हैं तो नंबर ऑटोमेटिकली अच्छे होने ही थे। अब आप देख रहे हो अफगानिस्तान की टीम भाई इसमें कुछ प्लेयर रिजर्व्स में है, शरीफुद्दीन अशरफ, अब्दुल रहमान रहमानी, शहीदुल्ला कमाल, तो ये खेलने के वैसे ही चांस कम रखते हैं, इवन बिलाल सामी, बट बाकियों की फॉर्म ज़्यादा फोकस करके चलना। अब मैं आगे बढ़ता हूँ, इनकी टीम में चेंज हो सकता है, maybe they get a pacer in last match में स्पिनर्स को उतना हेल्प नहीं था, बट इनके पास ऑलरेडी फजल फरीद हैं और इवन जो गुलबदीन नायब ओमर है, तो चार पेसर हैं, बट शायद यहाँ पे एन जदरान इनकी टीम में, नवीन जदरान, उनको ये खिला लें इस मैच में, शायद कम चांसेस हैं but they might. Then Noor Ahmad की चाइनामैन गेंदबाजी उतनी काम आई नहीं थी, Nabi as off spinner economical रहे थे एज यूजुअल, एक विकेट भी ले गए थे। ओपनर इनके चले नहीं थे, इवन टॉप ऑर्डर फ्लॉप हुआ था, रहमत शाह से आप अच्छी उम्मीद करते हो, इब्राहिम जदरान इनके किए हैं भाई। अब स्टार्ट में भाई इनके सामने बॉलर बहुत अच्छे हैं, वो प्रमोद मधुशान को अच्छी स्विंग मिल गई थी भाई। यहाँ पे ना एक श्रीलंका के बॉलर मधुशंका चले नहीं, बट वर्ल्ड कप में टॉप लेफ्ट आर्मर थे, ध्यान देना, तो वो अभी तक चले नहीं, बट हाँ वो मुश्किल पोस्ट करेंगे इनके टॉप ऑर्डर को। और भाई गुरबाज आपको कह रहे हैं मुझे लिया क्या, तो इनको कैसे बोले हम, आपका बल्ला नहीं बोला, आपको कैसे लें, इनका बल्ला नहीं बोला है। एक रन किया इन्होंने भाई, वैसे प्लेयर बढ़िया है, बट विकेट कीपिंग भी कौन कर रहा है, विकेट कीपिंग इकराम अली खेल कर रहे हैं, जिनके लास्ट मैच में टेन नॉट आउट आए थे। बल्ले से भाई कोई नहीं चला, एक फोन नंबर चल रहा था वन फोर सेवन सेवन, लेकिन भाई उमर जाई ने वो नंबर डायल ही नहीं होने दिया, one forty nine not out कर दिया और मोहम्मद नबी ने वन थर्टी सिक्स कर दिया। देखा जाए तो गुलबदीन ने भी सात गेंद में चार चौके मारे थे, लेकिन एक खराब शॉट इनकी विकेट ले गया था। तो कुल मिला के भाई नबी नेब का भी कह लो कि अच्छा खेले थे, चार चौके लगाए थे सात गेंद में, सात गेंद सोलह रन है, ठीक है, जल्दी आउट हो गए थे। बाकी फिर नबी और उमर जाई की पार्टनरशिप आपने नहीं देखी तो ज़बरदस्त थी, बट टीम की नैया पार नहीं करा पाए। इवन उमर जाई के पैर पे लग गई थी, लास्ट पार्ट इन्होंने अपनी इनिंग्स का एक पैर पे खेला था, मैक्सवेल आ गए थे इनमें थोड़ा सा, जो <laughs> अफगानिस्तान के सामने ही हुआ था, बट कहीं ना कहीं उमर जाई अगर फिट हैं तो मस्ट हैव हैं और सीवीसी के भी ऑप्शन है। अब यहाँ आगे बढ़ते हैं, बॉलिंग में छः बॉलर्स यूज थे, ज़्यादा किसी को कामयाबी नहीं मिली। Fazal Farooqi nine over seventy seven for zero start करते हैं, पावर प्ले में भी आते हैं, डेथ में भी एक दो ओवर करते हैं। Eight over sixty two for zero Noor Ahmad chinaman गेंदबाज, गुलबदीन नायब आठ ओवर इकसठ पे जीरो, उमर जाय छः ओवर पचपन पे जीरो, फरीद अहमद मलिक की अच्छी बॉलिंग थी, दो विकेट मिले था, एक मेडन भी था। और सबसे इकोनॉमिकल मोहम्मद नबी, जहां सबकी हुई पिटाई वहां पे नबी ने कुछ नहीं किया भाई, शांति से अपने ओवर निकाले, इकोनॉमिकल रहे और एक विकेट भी ले गए, ten over forty four for one. तो भाई ये सब कहानी हमने देख ली है। अब आप देख रहे हो इनके फुल स्टैट्स इन्फो, जिस पे आपको गौर करना है कर सकते हो, या बॉलर्स का देख रहे हो। मैं आपको लेके आया हूँ भाई मैचअप्स के ऊपर। मैचअप्स में ना कोई बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, लेकिन भाई जो आप देख रहे हो ना अफगानिस्तान के बॉलर्स, प्रमोद मधुशान का नाम आपको ज़्यादा दिखेगा, पूरा टॉप ऑर्डर ले गए थे इनका और चमीरा का। तो एक गेंद लगी सारी प्रमोद मधुशान ने, उसी पे गुरबाज को किया ढेर, ठीक है। हसरंगा ने एक बार आउट किया, एक बार चमीरा ने, एक बार मधुशंका ने, हसरंगा ने ही दो बार वनडे में भी किया है, ठीक है। इनफैक्ट दो बार टी ट्वेंटी में भी किया, क्योंकि वनडे के तो इस मैच में हमने आगे लिखे हैं। ये बीइंग अ वनडे मैच, मैंने पहले वनडे के मैच लिखे हैं, फिर टी ट्वेंटी के ऐड किए हैं, ठीक है। जैसे अब मान लो ये दिलशान मधुशंका वर्सेस जदरान, उन्नीस गेंद डाली है वनडे में, बारह रन खाए हैं, एक बार आउट किया है, प्लस एक बार टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भी आउट किया है। ऐसी मधुशान ने इनको तीन गेंद में आउट कर दिया, दोनों ने मधुशान को विकेट दी। तीक्षणा के आगे अच्छा खेले हैं, इक्यानवे गेंद में एक विकेट, हसरंगा को आउट नहीं हुए, चमीरा को आउट नहीं हुए। सिमिलरली रहमत शाह हसरंगा के आगे आउट नहीं हुए, यही दर्शा रहा था आपको। चमीरा ने तीन बार किया इंक्लूडिंग लास्ट मैच, तीक्षणा ने एक बार किया है, ठीक है। यहाँ पे देखोगे हसमतुल्ला शहीदी प्रमोद मधुशान पे ये भी गए, चमीरा पे एक बार, वेलालागे किया एक बार, ये भी हसरंगा को सही खेले हैं। जो मैंने आपको दर्शाया था कि हसरंगा सबके कैप्टन होने वाले हैं, लेकिन देर आर चांसेस कि आप रिस्क लो और उनको सीवीसी नहीं करना तो छोड़ सकते हो, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हो हसरंगा के नंबर्स उतने खास नहीं है अफगानिस्तानी बैटर्स के आगे, कंपैरिजन में देखोगे बाकियों के आगे बहुत अच्छे रहते हैं। अब यही अजमतुल्ला उमरज़ाई तीक्षणा वेलालागे पे आउट है, लास्ट मैच नॉट आउट गए, गुलबदीन लास्ट मैच चमीरा पे गए, हसरंगा पे पास में आउट हुए, मोहम्मद नबी भाई एंड में आउट हुए थे प्रमोद मधुशान पे, वैसे चमीरा पे दो बार हुए हैं, तीक्षणा पे दो बार, एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, सिमिलरली एक बार वनडे एक बार टी ट्वेंटी हसरंगा के आगे भी, ठीक है। अब हम श्रीलंका के बैटर देख रहे हैं, निसंका के मैचअप जो थे वैसे ही रह गए, आउट हुए नहीं, बस रन्स बढ़ गए, गेंद बढ़ गई हैं। विकटें देखोगे तो नायब ने दो बार, फारूकी ने एक बार, उमरज़ाई ने एक बार, नबी ने एक बार किया है पास्ट में, बट सबके आगे बैटिंग से नंबर अच्छे हैं। फरीद अहमद मलिक को अच्छे से खेले हैं। अविष्का फरीद मलिक पे आउट हुए थे, रन इन्होंने भी मारे नौ में सत्रह इनको, बट आउट इन्होंने ही किया। नूर अहमद ने एक बार किया टी ट्वेंटी में। कुशाल मेंडिस नबी पे आउट हुए पिछले मैच में, वैसे भी कई बार हुए हैं, और फरूकी ने इनको आउट कर रखा है दो बार, एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, इनफैक्ट एक बार वनडे एक बार T twenty, and Farid Ahmad Malik ने एक बार। समरा विक्रमा भी लास्ट मैच फरीद अहमद मलिक पे आउट थे, गुलबदीन नैब पे एक बार आउट हुए हैं। चरित असलंका नबी पे एक बार वनडे एक बार टी ट्वेंटी, सेम फारूकी एक बार वनडे एक बार टी ट्वेंटी। हालांकि इनको स्लो खेलने पे मजबूर किया नबी ने, being off spinner versus left hander, बाकियों के आगे ये बढ़िया खेले हैं, नायब ने भी एक बार आउट किया है। हसरंगा एक बार यहाँ पे फरूकी के आगे आउट है, नूर अहमद के आगे दो बार टी ट्वेंटी में आउट है और खेले भी थोड़ा स्लो हैं। सब मैचअप हमने देख लिए, काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो ऑप्शंस वाला मैच है, थोड़ा रिस्की मैच है। इसमें अगर आप खेल रहे हो ये सोचकर खेलना कि ज़्यादा ही रिस्की है। मैं कहूँगा शांति से दूसरे मैचेस भी हैं कल, उन पे ध्यान दे दो, यहाँ मज़े से थोड़ा कम खेल लो, थोड़ा इंजॉय करने के पर्सपेक्टिव से। चलिए अब हम अपनी टीम क्रिएट करते हैं। दोस्तों अगर आप देखेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में गुरबाज, मेंडिस, समरा विक्रमा, ये तीन ऑप्शन है। इवन अकरम अली खिल भी। विकेट कीपिंग में कुशाल मेंडिस और इकरम अली खिल काम कर रहे हैं, यानी ग्लव वर्क का एडवांटेज इकरम अली खिल और मेंडिस के पास है। बट भाई समरा विक्रमा ने ज़्यादा रन किए हैं इन सब में पिछले मैच में, तो वो भी एक ऑप्शन बन रहे हैं और मेरे हिसाब से टेक्निकली सॉलिड भी हैं। आपने इन्हें वनडे में भी देखा है, बहुत बढ़िया वनडे वर्ल्ड कप में करते हुए, तो इनको आप ट्राई कर सकते हो, कोई रुकावट नहीं है। मैं मेंडिस के साथ जा रहा हूँ जो कि ज़्यादा एक्सप्लोजिव हैं, बट ज़्यादा आप कह सकते हो रिसेंट मैचेस में इनकंसिस्टेंट रहे हैं। हालांकि विकेट कीपिंग भी करते हैं, शॉर्ट सिलेक्शन में थोड़ी इनकी प्रॉब्लम आ रही है, फिर भी मैं इनको प्रेफर कर रहा हूँ। आप गुरबाज को भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आइकॉनिक प्लेयर है, मारने के लिए जाते हैं, आईपीएल में भी आपको खेलते दिख चुके हैं कोलकाता नाइट राइडर्स से। लेकिन भाई वही बात है, अभी मेरे को थोड़ी सी रिस्क लग रही है, मैं मेंडिस के साथ जा रहा हूँ। अब ये ग्राउंड ऐसा है कि जो बल्लेबाज टिक जाता है ना, फिर उसके रन बहुत आते हैं, तो ये देख के चलना, जो मारेगा वो धक्कड़ मारेगा। और इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल आपको दिख रही है, एक मैच में जो बंदा 280 पॉइंट कर गया, आप समझ ही सकते हो भाई, क्योंकि भाई 210 रन की नॉक अनबीटन, फ्लॉलेस इनिंग्स थी। तो मस्ट है निसंका आपके लिए, सबने ही लेना है, इनको कोई नहीं छोड़ रहा। इब्राहिम जदरान लेने का मन बहुत है और लेना चाह भी रहा हूँ भाई, दिक्कत यही है यार, ये तो जीरो मारते हैं या ये नब्बे मारते हैं। आप देख लो, अब इनका टेस्ट मैच भी हुआ था अभी श्रीलंका अफगानिस्तान का, पहली इनिंग्स में जीरो, वाइस कैप्टन थे मेरे, मैंने कहा लो जी गया काम। सेकंड इनिंग्स में आके हीरो बन गए, नब्बे सौ मार दिए। तो भाई मार सकते हैं ऐसी नब्बे सौ फिर से भी काम कर सकते हैं। अविष्का फर्नांडो लास्ट मैच 88 के रन करके गए, आप ट्राई कर सकते हो। असलंका की बल्लेबाजी नहीं आई भाई, प्लेयर ऐसे हैं अगर बल्लेबाजी आ जाए बड़ी नोक खेलने के लिए जाने जाते हैं, हैरान मत होना वो काम करके जाए तो। शहीदी हैं, टू डाउन पे आ रहे हैं, प्लेयर ये भी डिसेंट है यार, ये जो हर एक प्लेयर है ना रन कर सकता है। रहमत शाह का head to head average everything is good, last match में जल्दी आउट हो गए, तो भाई ऐसी कहानी रही है। आराची आगे अभी खेलेंगे नहीं, रियाज हसन का रिकॉर्ड अच्छा है बट खेलेंगे नहीं, और शेवॉन डैनियल भी अभी आई थिंक नहीं खेलेंगे। तो यहाँ सबसे सेफ इब्राहिम जदरान है, उनको रख रहा हूँ। आप अविष्का, असलंका और शहीदी में टैलेंट पूछोगे तो मैं असलंका बोलूंगा बाय फार, बट आप सेफ्टी पूछोगे तो अविष्का के 88 देख के काफ़ी लोग रखने वाले हैं। सिमिलरली यहाँ रहमत शाह हैं, मेरे को अच्छे लगते हैं, वन डाउन पे आते हैं अफगानिस्तान से, बट अफगानिस्तान के जो प्लेयर्स हैं लास्ट मैच में टॉप ऑर्डर फ्लॉप हुआ, और मधुशान और इवन अगर चमीरा नहीं भी खेल रहे तो साथ में एक और अच्छे इनके पास लेफ्ट आर्मर है मधुशंका, जो इन सबको तंग कर सकते हैं। मैं देखो ऑलराउंडर्स में जो हीरो बने थे पिछले मैच में उमर जाई और नबी, दोनों की सौ सौ रन की पार्टनरशिप, नबी के दस ओवर भी थे, उमर जाई के छः ओवर भी थे, दोनों आपके लिए मस्ट है, इनको आप नहीं छोड़ सकते। इवन बहुत बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी थी, मैं मतलब फन के लिए छक्के लगा रहे थे बट टारगेट ही बहुत बड़ा था और पांच आउट तब तक हो चुके थे, टाइम बिल्ड किया उसके बाद रन लगाए। हसरंगा अमेजिंग प्लेयर, बहुत कम ऐसा होता है कि हसरंगा के आपको पॉइंट ना दिखें, अमेजिंग प्लेयर हैं, आउट बहुत करते हैं, लेकिन अफगानिस्तान इनको अच्छे से खेलती है, फिर भी मैं इनको नहीं छोड़ता। One of my favourite players fantasy में जितना मुझे इस खिलाड़ी ने जिताया शायद किसी और ने नहीं। मैंने इनको हर मैच में जब भी ये खेले हैं कप्तान किया है और इन्होंने मुझे दो दो तीन तीन विकेटें दी हैं, मुझे रन्स भी आके लोअर ऑर्डर में दिए हैं, कैचिंग पोजीशंस पे भी रहते हैं, ट्रू ऑलराउंडर है। गुलबदीन नायब लास्ट मैच में सोलह रन किए, ओवर भी किए अच्छे खासे आठ सोलह रन के साथ, लेकिन विकेट नहीं मिला, फिर भी अच्छे ऑलराउंडर है, मैं टीम में रख रहा हूँ। जनित लियानगे को तीन ओवर मिले, बल्लेबाजी नहीं मिली, वैसे अच्छे ऑलराउंडर हैं, नए आए हैं टीम में, पहले खेले थे बट उतना कुछ खास नहीं कर पाए थे। Karunaratne right arm medium pace right hand बल्लेबाज मे बी शायद आ जाए, क्योंकि अब अगर चमीरा इंजर्ड है एक प्लेयर तो आएगा। Same goes for Dunith Wellalage left arm spinner, but spinners को पहले ही हेल्प नहीं हुई तो I don't think आएंगे। शहीदा शहीदुल्ला कमाल अभी भाई बेंच पे कमाल कर रहे हैं, इनको टीम मौका नहीं दे रही रिजर्व्स में। अब्दुल रहमान रहमानी भी अभी रिजर्व्स में है। मैं बॉलिंग पे आ गया। मधुशंका भाई लास्ट मैच में हिट नहीं हुए, बॉलर अच्छे हैं, अब क्या किया जाए, हिट नहीं हुए लेकिन बॉलर अच्छे हैं, टैलेंट को बैक कर रहे हैं, लेकिन भाई इनका I L T twenty U A E league बिल्कुल ख़राब गया है। आठ नौ ओवर फेंके थे भाई, विकेट ही नहीं मिल रहा था। दो मैच सात ओवर जीरो विकेट तो मुझे याद है क्योंकि तब मैंने वीडियो भी बनाया था आपके लिए और हमने ड्रॉप भी किया था, नहीं चल रहे थे। प्रमोद मधुशान भाई लास्ट मैच में आते ही चार विकेट लेके गए, इन्हीं को बैक कर रहा हूँ जो पिछले मैच में करके आए हैं, इस मैच में भी कर सकते हैं, मैं भी दो विकेट तो ले ही सकते हैं, डेथ में भी आ रहे हैं।
दुष्यंत चमीरा का इंजरी कंसर्न है, इसलिए अभी ड्रॉप कर रहा हूँ। वैसे अच्छे बॉलर हैं, श्रीलंका के लिए लॉन्ग टाइम स्टे से ये खेल रहे हैं और बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं। तीक्ष्णा की ऑफ ब्रेक पिछले मैच में काम नहीं आई, बट ओवर करेंगे। फजलक फरूकी ने किए थे आठ ओवर, बट विकेट नहीं मिला। फरीद अहमद मलिक को विकेट मिले थे दो, नौ ओवर भी किए थे, एक मेडन भी था। नूर अहमद ने किए थे आठ ओवर, विकेट नहीं मिला। देन मुजीब हैं, इंजर्ड हो चुके हैं, सीरीज से बाहर हैं। केज अहमद हैं, अच्छे लेग स्पिनर। अकीला धनंजय का मैंने बताया वेन्यू स्टैट अच्छा है, everything is good, total career stat में भी अच्छे हैं, ट्राई कर सकते हो। शरीफुद्दीन अशरफ, नवीन जदरान, बिलाल सामी, इसमें अफरश, अशरफ और बिलाल सामी रिजर्व्स में है। नवीन जदरान अच्छे पेसर हैं, if he plays watch out, ठीक है। ये हमारे भाई प्लेयर नौ पक्के हैं। अब हमें कोई दो प्लेयर ऐड करने हैं। जैसे मुझे चीज़ समझ आई है यार, बल्लेबाज थोड़े सेफ लग रहे हैं, तो मैं अभी असलंका को इस मैच में बैक कर रहा हूँ। पिछले मैच में बल्लेबाजी नहीं आई और मैंने लिया भी नहीं था, और मैं रहमत शाह को बैक कर रहा हूँ। मेरी टीम कुछ ऐसी है। अगर आप चाहते हो हम तीक्ष्णा को रखें तो भाई तीक्ष्णा को कम लोग रखने हैं इस मैच में, आपके एक डिफरेंशियल का काम कर सकते हैं। तीक्ष्णा तो ले सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, वो भी मुझे काफ़ी पसंद है। बस ये अफगानिस्तान विकेट नहीं दे रही स्पिनर्स को। अब सीवीसी की बात करते हैं। सीवीसी में ओमरजाई की जो नॉक थी बहुत इंप्रेसिव थी, प्लस ये आपको ओवर्स दे रहे हैं तो विकल्प है। निसंका ने जैसी बल्लेबाजी करी, ये एक ऑप्शन बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। और हसरंगा, अब मेरे को तो कीड़ा हसरंगा का ही है, लेकिन हसरंगा का कीड़ा अफगानिस्तान के आगे चल नहीं पाया है, क्योंकि भाई इनको अफगानिस्तान बढ़िया से खेल रहा है। मैंने कुछ ऐसा किया, अभी मैंने अपनी कैप्टनसी ओमरजाई को दी है, वाइस कैप्टनसी हसरंगा को दी है। ये अगर मैं आपको बोल दूं कि मैं अपनी वीडियो टीम से ही खेल रहा हूं लेकिन रिवर्स कर रहा हूं कैप्टन वाइस कैप्टन, तो समझ जाना, फिर मैं रिवर्स कर दूंगा, कैप्टन हसरंगा को दे दूंगा। अभी मेरी ये टीम है, अगर मुझे लगा स्पिन है, विकेट यूज्ड है, तो भाई मैं हसरंगा को कैप्टनसी दे दूंगा, रिवर्स कर दूंगा। जिसको सेफ जाना है वो भाई शांति से पथुम निसंका को कैप्टन कर दे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर आपको लगता है आपको हेल्प हुई है तो आप यहाँ पे ज़रूर यूज़ कर सकते हैं ये सब चीज़ें और अपनी टीम बना सकते हैं। Players like Samarawickrama, Gurbaz, last match में बहुत बड़ा नहीं खेला गुरबाज, लेकिन काम कर सकता है, they can be in your team. अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक आप अपना ध्यान रखिए, सब्सक्राइब करके जाना, मैच रिस्की है ये सोचकर खेलना, and avoid to play big अगर आप इस मैच को मुझसे पूछोगे, बाकी आपकी अपनी मर्जी, आप अपना भी यूजेज करके खेल सकते हैं। अगली वीडियो में मिलता हूँ, तब तक ध्यान रखिए। Link Telegram in description, subscribe button नीचे है।